Good morning class fifth. Subject है बच्चों आपका हिंदी रिमझिम। और इसमें देखिए, हमने अभी तक चैप्टर नंबर वन, पार्ट एक पढ़ा था। राग की रस्सी लोक कथा थी, ठीक है। और उसमें देखिए पार्ट एक के अंदर था दुनिया की छत, ये कहानी भी हमने पढ़ी थी। तो यहाँ पे हमने तिब्बत के बारे में पढ़ा था बच्चों, और मैंने इसमें आपका टेस्ट भी लिया था। तो आई होप आपने इस टेस्ट को अपनी कॉपी पे किया होगा। तो आज हम पढ़ेंगे बच्चों चैप्टर नंबर टू, फसलों के त्योहार। एक लेख है ये लिखा हुआ, फसलों के त्योहार। तो आपने देखा जो हमारा देश है भारतवर्ष, तो ये क्या है, त्योहारों का देश है। जो भारत देश है हमारा, तो इसमें अनेक प्रकार के साल में हमारे कई त्योहार मनाए जाते हैं। तो त्योहारों का ये देश है, ठीक है ना। कभी कोई त्योहार आता है तो कभी कोई त्योहार आता है। तो इसमें एक है आज फसलों के त्योहार। तो ये जो आपका पाठ है फसलों के त्योहार, तो फसलों के बारे में इसमें बताया गया है। तो पेज नंबर आपका थर्टीन है, इसको ओपन कर लीजिए बच्चों, पेज नंबर थर्टीन। तो आज इस पाठ को हम पढ़ेंगे, तो ध्यान से इसको सुनिएगा। सारा दिन बोरसे के आगे बैठकर हाथ तापते हुए गुजर जाता है। कहाँ तो खिचड़ी के समय धूप में गर्माहट की शुरुआत होनी चाहिए और यहाँ हम सूरज के इंतज़ार में आस लगाए बैठे हुए हैं। पूरे दस दिन हो गए सूरज लापता है। आज सुबह तो रजाई से निकलने की हिम्मत नहीं हो रही थी। बाहर देखने से तो समय का अंदाज़ा बिल्कुल नहीं हो रहा, लेकिन घर में हो रही चहल पहल अब पता चल रही है। रह रहकर कानों में कभी चापाकल के चलने और पानी के गिरने की आवाज़ तो कभी किसी के हाँक लगाने की आवाज़ आ रही थी। जा भाग के देख केरा के पत्ता आयल के ना, आज ई लोग के उठे की नहीं का, बोल जल्दी तैयार होखस, अब तो उठने में ही भलाई है। नहा धोकर हम अब सभी एक कमरे में इकट्ठा हुए। दादा और चाचा ने क्या सफ़ेद चकाचक मान लगी धोती और कुर्ता पहना हुआ है। खिचड़ी में ऐसा ठाठ हम पहले कबो न देखनी, सारा देह कनकना देता। पापा ने कहा, शायद आज धोती में उन्हें ठंड कुछ ज़्यादा लग रही है। सामने मचिया पर खादी की सफ़ेद साड़ी पहने हुए दादी बैठी थी। आज दादी ने अपने बाल धोए हैं, झक सफ़ेद सेमल की रुई जैसे हल्के फुल्के बाल। गौर से देखने पर भी एक काला बाल नजर नहीं आता।
बिल्कुल धुली धुली सी लग रही है दादी। उनके सामने केले के कुछ पत्ते कतार में रखे हैं, जिस पर तिल, मुट्ठा, गुड़, मुट्ठा किसको, मिठा किसको कहते हैं? गुड़ को, चावल आदि के छोटे छोटे ढेर पड़े हुए हैं। हमें सारी, हमें बारी बारी से उन सभी चीज़ों को छूने और प्रणाम करने के लिए कहा गया। जब सबने ऐसा कर लिया तो उन सभी चीज़ों को एक जगह इकट्ठा करके दान दे दिया गया। आज तो अप्पी दीदिया बुरी फंसी, उन्हें न तो चूड़ा दही ही पसंद है और न ही खिचड़ी। पर आज तो फरमाइश नाश्ता नहीं चलेगा, उन्हें दोनों ही चीज़ें खानी पड़ेगी। आज खिचड़ी जो है, खिचड़ी खाने के बाद सभी ने गया से आए तिल, गुड़ और चीनी के बिस्किट तिलकुट को बड़े चाव से खाया। खाते खाते मैं सोच रही थी कि कितनी अलग है यह खिचड़ी जो अभी हम मना रहे हैं। स्कूल में हम जो खिचड़ी मनाते हैं उसकी अलग ही मस्ती हुआ करती थी। छुट्टी का दिन नाव में बैठकर गंगा नदी की सैर और फिर टापू पर बालू में दौड़ते हुए पतंग उड़ाना या उड़ाने की कोशिश करना, कितना मज़ा आता था। इधर हम पतंग उड़ाते थे और वहीं थोड़ी दूर पर गुरुजी विमला दिद्दा, आनंद जी, झिलमिट भैया सब मिलकर ईंट से बने चूल्हे पर बड़े बड़े कड़ाहों में खिचड़ी बनाते थे। हम भी बीच बीच में अपनी पतंगों को सुस्ताने का मौका देते हुए मटर और प्याज छिलने बैठ जाते। वैसे खिचड़ी फिर दोबारा खाने को नहीं मिली। वाकई ढंग कैसा भी हो, पर ये खुशियाँ का त्योहार है। जनवरी माह के मध्य में भारत के लगभग सभी प्रांतों में फसलों से जुड़ा कोई न कोई त्योहार मनाया जाता है। कोई फसलों के तैयार होने, हो जाने पर खुशी बांटता है तो कुछ लोग इस उम्मीद में खुश होते हैं कि अब पाला कम होगा। सूरज की गर्मी बढ़ने से खेतों में खड़ी फसल तेजी से बढ़ेगी। सभी प्रांतों और इलाकों का अपना रंग और अपना ढंग नजर आता है। इस दिन सब लोग अच्छी पैदावार की उम्मीद और फसलों के घर में आने की खुशी का इजहार करते हैं। उत्तर प्रदेश, बिहार, मध्य प्रदेश में मकर संक्रांति या तिल संक्रांति, असम में बिहू, केरल में ओणम, तमिलनाडु में पोंगल, पंजाब में लोहड़ी, झारखंड में सरहुल, गुजरात में पतंग का पर्व सभी खेती और फसलों से जुड़े त्योहार हैं।
इन्हें जनवरी के मध्य अप्रैल तक अलग अलग समय पर मनाया जाता है। तो झारखंड में सरहुल बड़े जोश खरोश के साथ मनाया जाता है। चार दिन तक इसका जश्न चलता रहता है। तो यहाँ तक आज हम पढ़ेंगे बच्चों, ठीक है ना? और जितना मैंने पढ़ाया, आप भी इसको क्या करेंगे? पढ़ेंगे। और जितने आपको इसमें कठिन शब्द नज़र आ रहे हैं, उनको आप अपनी कॉपी पे लिखेंगे। तो सबसे पहले तो आपको क्या करना है? पाठ का नाम लिखना है। पाठ है आपका दो फसलों के त्योहार, ठीक है? और इस पाठ को आपने पढ़ना है, ठीक है ना? तो यहाँ पे जो त्योहार जनवरी माह में मनाए जाते हैं, ठीक है ना? आप लोगों को भी पता होगा, जनवरी माह में हम मकर संक्रांति का त्यौहार मनाते हैं। तो ऐसे अलग अलग जो प्रदेश हैं वहाँ पे जनवरी माह में अलग अलग तरह के, जैसे उत्तराखंड में है, ठीक है ना? और पंजाब में दिया है, यहाँ झारखंड में दिया है तो अलग अलग त्यौहार वहाँ पे मनाए जाते हैं, ठीक है ना? तो इसको जहाँ तक मैंने पढ़ाया है, इसको आपको पढ़ना है और जो भी इसमें कठिन शब्द आपको दिखेंगे, उनको अपनी कॉपी पे आज लिखना है।